दोस्तों क्या आप किसी ऐसी Housing Finance Company की तलाश में हैं जो आपको कम Income के साथ Home Loan दे सके साथी जहाँ आपके लिए कम आए के साथ Home Loan मिलना आसान होने के साथ आप बिना या कम Income डोकिमेंट के भी Home Loan ले सके तो आपकी इस तलाश को पूरा करती है आधार Housing Finance लेकिन आप इस housing finance company से तभी आसानी से home loan ले सकते हैं जब आपको इस company और इसके loan product की पूरी जानकरी हो तो यदि आप भी जानना चाहते हैं कि आधार housing finance के home loan की संपूर ने जानकरी क्या है और home loan देने की इसकी क्या-क्या विशेशताएं हैं तो ये वीडियो आपको आखरी तक देखना चाहिए क्योंकि आज की इस वीडियो के माध्यम से हम न केवल आधार housing finance company के कुछ खास features की बात करेंगे बल्कि यहां से home loan में लगने वाले document ब्याद charges के साथी साथ यहां से home loan लेने की पूरी process की भी बात करने वाले हैं और वीडियो के आखरी में बताएंगे कि आप आधार housing finance से कैसे home loan ले सकते हैं या कैसे home loan के लिए आवेदन कर सकते हैं और आवेदन करते समय आपको किन-किन बातों का जान रखना बेहत ज़रूरी है तो बिना देर की आज की वीडियो शुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है मंगलेश आप हैं हमारे चैनल पर no requests only finance तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों आगे बढ़ने से पहले में कि आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आये हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को हिट कर दें ताकि ऐसी ही informative वीडियो आपको लगाता मिलती रहे दोस्तों वेसे तो आज बहुत सी housing finance कंपणियां home loan देने का काम कर रही है लेकिन आधार housing finance से home loan लेने की बात करे तो यहाँ कम आए के साथ home loan देने का दावा करती है तो सबसे पहले बात करते हैं आधार housing finance के home loan product के बारे में दोस्तों आधार housing finance देश की बड़ी housing finance कंपणियों में से एक है और अपने विभिन home loan product के माध्यम से लोगों को loan उपलब्द करा रही है उन्ही loans में से एक है आधार home loan दोस्तों आधार housing finance के आधार home loan की कुछ खासियतों की बात की जाए तो कम आए के साथ home loan इसकी सबसे बड़ी खासियत है इसके अलावा बिना या कम इंकम डॉक्यमेंट के home loan देना भी आधार housing finance के home loan product की बड़ी विशेशता है दोस्तों अगर बात की जाए कि आप यहां से किस-किस काम के लिए home loan ले सकते हैं तो आपकी जानकरी के लिए बता दे कि नया घर खरीदने, नया घर बनाने, plot खरीदने तता उस पे मकान के निर्मान के लिए आप यहां से आधार housing finance से home loan ले सकते हैं इसके अलावा आप घर के विस्तार, सुधार और इक्प्रूमेंट के लिए भी यहां से home loan ले सकते हैं दोस्तों ब्याज और चार्जेस की बात की जाए तो आधार housing finance में हर जरुद के home loan के लिए अलग-अलग ब्याज निर्धारिक कर रखा है लेकिन अधिया आप किसी भी तरह का home loan लेते हैं तो आपको 11.75% से शुरू होने वाले ब्याज का यहां पर भुक्तान करना पड़ सकता है दोस्तों यह ब्याज आपकी profile, civil score और संपत्ती के value के साथ ही साथ आधार housing finance के home loan देने के अपने नियमों पर भी निर्धारित होता है और इसमें वे समय समय पर बदलाओ भी कर सकते हैं चार्जेस की बात करें तो यहां आपको आपके द्वारा लिए जा रहे है होम लोन का 2% से लेकर 3.5% तक का चार्जेस प्रक्रिया शुल्क के रूप में देने होते हैं इसके अलावा legal charges और insurance charges भी देने पर सकते हैं तो होम लोन लेने के पूर्व आपको charges की जांकारी भी जरूर लेना चाहिए दोस्तो अब बात करते हैं कि आधार housing finance किसे होम लोन उपलब्द करा सकती है तो दोस्तो जो भी विक्ति आधार housing finance की policy के अनुसार होम लोन लेने के लिए योग है उसे यहां से होम लोन आसानी से मिल सकता है रही बात profile की तो यदि आप government या private job में है या business से जोड़े हैं तो भी आप यहां से होम लोन ले सकते हैं दोस्तो इस वीडियो में आगे हम आधार housing finance के document की जानकरी होम लोन आवेजन की प्रक्रिया के साथी साथ यहां से होम लोन लेने में क्या-क्या सावधानिया रखी जाए इसकी बात करने वाले हैं लेकिन इन जानकरीों को देने से पहले बताना चाहेंगे कि हमें आपके लिए ऐसी वीडियो लाने में काफी research और मेहनत करना पड़ती है ऐसे में अभी तक की जानकरी आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को एक like जरूर करें ताकि हमें ऐसी ही और जादा informative वीडियो लाने का motivation मिलता रहे है तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आदार Housing Finance से home loan लेने में लगने वाले दस्तावेजों के बारे में तो दोस्तों आदार Housing Finance से home loan लेने के दस्तावेजों की बात की जाए तो यहाँ home loan के कुछ प्रमुक दस्तावेज लगते हैं इन दस्तावेजों में आपके KYC जैसे आदार CARD, Pen Card, Driving लाइसेंस के साथ ही साथ विजली या अन्दी यूटिलिटी मिलकी आवशक्ता होती है जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहां से होम लोन लेने के लिए पूरे इंकम डॉक्यमेंट की जरुवत नहीं होती लेकिन फिर भी आप थोड़े इंकम डॉक्यमेंट उपलब्द करा सकत हैं तो आपको और भी आसानी से होम लोन मिल सकता है इसके अलावा आपके संपत्ती से जुड़े दस्तावेजों की जरुवत यहां से होम लोन लेने के लिए आवशक है लेकिन आपके संपत्ती से जुड़े दस्तावेजों में कुछ कमी पेशी भी है तो आप यहां से होम के लिए अविदन कर सकते हैं दोस्तों डॉक्यमेंट के संबंद में आपकी जानकारी के लिए बता दे कि आधार हाउसिंग फाइनेंस से होम लोन लेने के कर सकते हैं दोस्तों डॉक्यमेंट के लिए अविदन कर सकते हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दे कि आधार हाउसिंग फाइनेंस में होम लोन आविदन का तरीका बहुत ही आसान है आज देश के लगबख हर शहर में आधार हाउसिंग फाइनेंस की शाखाएं मोजूद ह आप सीधे आधार हाउसिंग फाइनेंस की किसी भी शाका में जाकर लोन के लिए आवेधन कर सकते हैं। इसके लावा आप टोल फी नंबर 888-89-9953 पर कॉल करके भी अधिक जानकारी ले सकते हैं। इन दोनों के अलावा आप सीधे आउनलाइन भी अहाँ हाउम लोन के लिए आवेधन कर सकते हैं। और आपकी सुईधा के लिए आवेधन की डाइरेक्ट लिंप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखिए। दोस्तों सभी जानकारिया मिलने के बाद यदि आप आधार हाउसिंग फाइनेंस से होम लोन लेने का सोच रहे हैं। तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना या सावधानिया रखना बहुत ज़रूरी है। इनमें से पहली में कि इस वीडियो में मैंने आपको ब्याज, चार्जेस और योग्यता के बारे में बताया है। तो ध्यान रखे होम लोन देने का निर्णे पूर्ण द आधार हाउसिंग फाइनेंस का अधिकार है। और वो आपकी प्रोफाइल, सिबल स्कोर और संपत्ती के आकलन के आधार पर होम लोन स्वीकरत करती है। और इनहीं आधारों पर ब्याज का निर्धारन भी होता है। तो जब भी होम लोन के लिए आवेदन करें, ब्याज चार्जेस और अन्य चीजों की पुष्टी करना आपके लिए जरूरी है। दूसरी जरूरी बात कि इस वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकरी दी है, वो आसान भाशा में समझाने के उख़शे से दी है। और ये सभी जानकरिया आधार हाउसिंग फाइनेंस की ओफिशल वेबसाइट से लिए गई है। और आधार हाउसिंग फाइनेंस समय समय पर इसमें बदलाव भी कर सकती है। इसलिए यदि आप ये जानकरिया वीडियो पगलिश होने के कई दिनों बात देख रहे हैं तो सभी जानकरी एक बार फिर से चेक कर ले या फिर इस वीडियो के नीचे आधार हाउसिंग फाइनेंस अपडेट लिख कर कमेंट कर दे ताकि यदि इन जानकरियों में कोई इसलिए अधार हांपे संब्स सहां नहीं करते और ना ही आधार हाउसिंग फाइनेंस ने हमें ऐसा करने के लिए स्पॉंसर किया है इसलिए किसी भी طरह का शुल्क देने से पहले या होम लोन आविदन करने से पहले अपने विवेक से नेड़ने लेने आपके लिए ठीक इसके अलावा यदि आपका कोई दोस्त या रिष्टेदार भी आधार आउसिंग फाइनेंस से होम लोन लेने का सोच रहा है तो उनसे ये वीडियो शेर करके आप उनकी मदद जरूर करें आधार आउसिंग फाइनेंस के होम लोन से संबंदित आपके मंद में कोई सवाल है त तो प्लीज चेनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दे ताकि ऐसी ही इंफॉमेटिव वीडियो डोन और फाइनेंस से रिलेटेड वीडियो आपको लगातार मिलते रहे अगली बार ऐसी ही किसी नई जांकारी के साथ फिर से मुलाकात होगी तब तक कि ले जाए एपकाराइब